मित्रों इस वेडियों में मैं आपसे बात करने बाला हूँ कि 3 मई 2021 का दिन मीन रासी बालों के लिए कैसा बीतेगा आने वाले समय में मीन रासी बालों के जीबन में क्या-क्या पड़िवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा मित्रों शब से पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आपके बेपार आपके बेबसाई के बारे में मित्रों आने वाले समय से पहले यदि आपके बेपार आपके बेबसाई में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आने बाले शमय में उस पड़ेशानी का अंत आपको करना चाही क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा मित्रो आने बाले शमय में यदि आपके दामपत्ते जीवन आपके बैबाहिक जीवन की बात करें तो दामपत्ते जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा बिहतर एबम सांदार होगा आने वाले शमय में आपके जीवन साथी का साथ आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत जयादा मिलेगा मित्रों आप में से जो भी जातक नौकडी करते हैं जोब करते हैं तो आने वाले समय में अपने नौकडी के छित्र में समय के दृपयोग से आपको बचना चाहिए क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं अपने नौकडी के छित्र में यदि आप अपने समय को बरबाद करते हैं तो आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा मित्रों आप में से जो भी जातक छात्र हैं विद्यार्थी हैं तो आने वाले समय से पहले यदि आपके पड़ाई लिखाई में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय में उस पड़ेशानी का अंत आपको करना चाहीं क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके पड़ाई लिखाई में पड़ेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा मित्रो आने वाले शमय में आपके लिए भाग्यसाली रंग है नारंगी एबम सुनहरा, आपके लिए भाग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स मित्रो आने वाले शमय में अपने समय को बिहतर एबम सांदार बनाने के लिए आपको त्रिफला का सेबन करना चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं त्रिफला का सेबन यदि आप करते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत ज्यादा बिहतर एबम सांदार होगा तो मित्रों आगे बढ़ने से पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, एबम इस वेडियो के नीचे जय मादुरगे कमेंट कर दें, एबम इस वेडियो को आप हर जगह से यर कर दें, धन्यवाद